आप सबका आपके यूट्यूब चेनल सेल्फ हेल्प में स्वागत आए आज हम रीट लेवल मैज के वीडियो पर चर्चा करेंगे उसमें अपना टोपिक है एक करोड तक की पूर्ण संख्याएं देखिए संख्या पर जाने से पहले पूर्ण संख्याएं है अपना इससे पहले हम जान लेते हैं कि संख्या पूर्ण संख्याएं कहां से है देखिए हम शुरुवात की बात करते हैं जब अंक नहीं बने थे तब किसी को अगर गिनना होता जैसे आज तो हम जानते हैं कि चार केसे लिखते हैं जिससे मैंने ये चार लिख दिया लेकिन पुराने समय में इसको किस प्रकार से लिखा जाता है जिसे ही एक, दो और चार ये इस प्रकार से लिखा जाता था अगर उनको आठ लिखना होता तो वो इस प्रकार से लिखते है एक, दो, तीन, चार और फिर ये 5, 6, 7 और 8 इस प्रकार से वो लिखते थे लेकिन इस संक्या से हम ज्यादा आगे तक की संक्याएं नहीं लिख पाते हैं उसके बाद आपका आया रोमन पदत्ती रोमन पदत्ती में हम एक ये दो ये तीन चार पांच छे साथ आठ नो और ये दस उसके बाद देखिए दस को यहां क्रोश यह अभी वर्तमार हम इसको एक्स के रोप में मानते हैं इस रोप में लिखा है इसमें भी एकना क्या है कि दस से आगे इस लिखने की संक्या कोई प्रावदा नहीं था इसमें भी आप देख सकते हैं दस तक लिखा दस के बाद ग्यारा लिखना है इसी का रिपीट होता है ये ग्यारा है फिर ये बारा 15 लिखना और ये है अब इसमें हमें 50 लिखना है 50 के लिए यहां पर L का उप्योग करते हैं और 100 के लिए हम C का प्रियोग करते हैं इसमें आगे हमारे इसलिए आगे लिखने की आई से और आगे बढ़ने में बहुत कठना ही होने लगी उसके बाद क्या है भारतिय अंक पदती जिसके अंदर हमारे पास गिंतियाई से एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ और ये आपके पास नो इसके बाद हमारे आरिये बट महोदे जीरो की खोज की कनतिगिर है हमारे देश के उन्होंने जीरो की खोज की और हमारे यहाँ पर बस इस प्रकार से लिखा जाने लगा यह हिंदी में इस प्रिगासेदा से लिखते हैं और इस जीरो का हमारे जीवन में बहुत ही महत्वे है पहले कहीं पे भी जीरो का आविसकार नहीं हुआ था उस वक्त संक्या को हम आगे नहीं लिख सकते थे अब जीरो का मतलब दिखो हमारे जीवन में कितना महत्वे अगर ट तो पर पाद दिएए चाहिए उसको एकमान पर इश्वे कि रएक चलता है इसका कुछ भी नहीं हो सकता है इसलिए जीरोंका हमारे जीवन में बहुत मेहतु Wikipedia कनिती दूसरी दूसरी से भी महवति मेहतुica हैं अब इसके बाद देखिए अपने पास क्या है इनके पाल अपने 12 बार्रों स्ताबदी के बाद अरब कंट्रीज के लोग हमारे भारत पर अक्रमन करने के लिए आए तब हमारे पास तो ये वाली थी उनके पास ये वाली गिंतिय थी इन्हों ने दोनों ने इसका मिलाव किया और एक नई पद्दती बनाई जिसको हम हिंदी अर्वी अंक पढ़ाली के नाम से जानते हैं और जो अंक है अपने वो एक, दो, तीर, चार, पान, छे, साथ, आठ, नौ, और दस इस प्रकार से आगे के आगे चलते रहते हैं जीरों से लेके नौ और उसके बाहर एक जीरों का इल्म कुका वबस पुद्रावती होने लगती है और इंदी को हम हिंदू, अरेबिक अंक कहते हैं इसमें अपने पास दस अंक है जीरों यहां जीरों और लिखते हैं यह दस अंक है इसलिए इसको दास्मिक प्रणाली भी कहते हैं जिसको इंग्लिश में डेसिबल सिस्टम बोलते हैं इसी को बाहरते प्रणती में आबया बरत्मान में कहते हैं इसी को अंतराश्टी हैं अंक प्रणती के नाम से भी जानते हैं और डेसिमल सिस्टम इसको इंग्लिश में डेसि मल सिस्टम सिस्टम के नाम से भी नाम से भी इसको जानते हैं अब हमारे पास ये होता है कि ये अंक आगे 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ये जो दस अंक है इनसे आगे संख्या बनते गए उसके बार हमारे पास आता है कि हम ये संख्या जो है संख्या तो हमारे तसंख्या हो गए है लेकिन अब इनसे संख्या किस प्रकार बनी है उसके बारे में हम अब देखते हैं पहर जिसकी एक है हम इसको एक बोल लेते हैं एक कहते हैं लेकिन इसे कोई संख्या आपने पास जिसे दो और एक इसको हम 21 कहते हैं लेकिन यह जिसे मैं लिख देता हूं इनको इस प्रकार से संक्या कर आगे बढ़ती जाए तो हम इन से संक्या बन जाती है अपने पार यह संक्या बन रही है हम इनको किस प्रकार से पढ़ते हैं उसी के बारे में पारत्य पत्यत्ति के बारे में और अंतरश्ट्य पत्यत्ति क किस प्रकार से पढ़ते हैं वही चीज हम जानेंगे संख्या किस प्रकार से बने एक हो गया फिर इस प्रकार से लिगा तेंसोगी यहां तक हमने पढ़ा है लेकिन भारतिय प्रद्धितियों की बात करेंगे एक तो भारतिय प्रद्धति और दूसरी आपकी अंतर राश्टिय प्रद्धति आप इसमें दोनों में किस प्रिकार से पढ़ते हैं वो चीज हमें यहां पे देखनी है और किस प्रिकार हम इसको अंकों में लिखते हैं किस प्रिकार से सब्दों में लिखते हैं इसी का हमें अधियन करना है देखिए हम पहले भारतिम पत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत्रत यहां से तो अपने को इसको इस प्रकार से पढ़ेंगे कि यह 1000 के नीचे अपना के चार है हम इसको इस प्रकार से लिखते हैं चार हजार तीन सो इकीस ठीके दोस्तों उसके बाद अपना आगे और बढ़ते हैं तो यह 1000 का ही दो भार करके बारते प्रद्रती के अंदर यहां मैंने 5 लिख दिया तो आपका यहां पर क्या हो जाएगा इन दोनों को एक साथ मिला कर हजार लिख को एक साथ मिला कर हम पढ़ेंगे और इसको हम बोलेंगे 54455 इन सो इकीस लिख भी जानाओ अब इसके बाद आगे बढ़ते हैं हमाई पास यह से कड़ा के बाद दो दो के जोड़े बना गे हम आगे बढ़ रहे हैं इसको मैं अगर इस प्रद्रकार से लिक आप थोड़ा ओर आगे बढ़ते हैं यहां पर एक सिंग्छा और लिख इस प्रिकार से अपने जिसे करोड हो गया आपका करोड करोड की सिंग्या की बात कर रहे हुं आगे आपका करोड के बात यह काई दाई सेगडा हजार दसजार लाक दस लाक करोड 10 करोड आपका अलब 10 अलब खरब दस खरब उसके बास देल पदम चलता रहता है अब हम इसमें से अंक लिखते हैं तो हमारे पास क्या देखिए इस प्रिकाजिसे में इसको पढ़ना चाहरा हूं इसको अपने पास क्या हो जाएगा बाते पदती के अंक लिखते हैं यह अंक मैंने लिखे हैं तो इसको इ की दाई सेगडा यार दस जाड लाग दस लाग यानि की यह जो है आपका इसको दस लाग बोला है इसका बनद चिहतर लाग की लाग का आया है इसे चिहतर लाग बोलेंगे और यह हजार के उपर है इसको चोपन 1321 पढ़ते हैं किस तरगार से यह आपका अंकू में लिखावा है यह आपका सब्दू में लिखावा है अगर यही चीज अगर बीच में से गाइब हो जाती जैसे यह आपका बीच में से गाइब कर दिया यह यहां पर नहीं लिखा है और यहां कि जीरो लिखा हुआ है तब आपको क्या करना यह चीरतर लाग को लिखाई है फिर इकाई दाई शेकड़ा अजार और दस जार पे जीरो है तो आपको चोबन की लिखाई क्या लिए केवल चार यह चीरतर दिशाया विशाएगा चार हजार तीन सो इक्कीस फिरो यह अपने पाल इस प्रकार से भारतिय पद्रत्ति के अंदर इनको पढ़ा जाता है अब हम इसी को पढ़ना चाहते हैं अंतर राष्टिय पद्रत्ति के अंदर तो हम किस प्रकार से पढ़ते हैं उसी के बार में आप से पहले हमारे चैनल पर नए हैं हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरू करें नौटिफिकेशन बेल दबा दें ताकि हर एक वीडियो का नौटिफिकेशन आप तक पहुंसता रह देखिए अपने अंतरराष्ट त्रत्ति की बार बात करें रहे हैं उससे बढ़ते अंदकेक से देखते हैं यहां पर अपने पास देखे है कि टिटार के बार को माझता है दो के फिर सुग्णा फिर को ने दो दो के जोड़े के बाद अपने कोमा लेखता है फिर हम इसको पढ़ते हैं इकाई दाई शेकड़ा हजार दस जार लाग दस लाग करोड दस करोड इसको हम इस प्रिकार से लिख लेते हैं जिसे अठानवे करोड यहत्तर लाग शोपन हजार तीओ इकीस ठीक है अब हम बात करेंगे अंतराश्टे पद्धत्य की अंतराश्टे पद्धत्य के अंदर हम किस प्रिकार से पढ़ते हैं देखिए इसमें पढ़ने के लिए हमारे पास यह इकाई दाई सिकड़ा तक तक तो ठीक है यह 321 इसमें भी 321 पढ़ते हैं ठीक है उसके बात चलते हैं हमारे भारते पद्धत्य महजार के दो बात कर रखें लेकिन उन्होंने अंतराश्टे पद्धत्य के अंदर इसके तीन बात कर अब हम इस तीन भार को किस प्रकार से पढ़ते हैं वो एक एक करके देखते हैं यह आपका चार पिर आपका ये पिर आपका इन तीनों में क्या फर्क है इनको किस प्रकार से पढ़ा जाता है अंतराश्टे पद्धत्य के अंदर वो हम देखते हैं जिसे मेंने यह काई राई से अजार अपने यहां की पद्धत्य में हैं हजार दस जार लेकिन वहां पर है वो इसको किस प्रकार से पढ़ेंगे अपना यहां पर किया हजार का ही कोलम है लेकिन अपने यहां लाख है उनके यहां हजार का कोलम है हम इसको इस प्रकार से आप चार हजार 321 अब हम इसको पढ़ते हैं देखिए हमारे बारते परिति में दो उंके बार कॉमा लगाते हैं यहां पे भी कॉमा यहां लगाया अब इसको हम पढ़ेंगे इकाई, दाई, सेग्रा, अजार, दस जार यहां तर तो ठीक है यहां पे भी 54,320 ठीक है अब इसके बाद अपना कॉम तीसरा है जिसमें तीन, तीन की सिंट्या का कॉम बनाते हैं यह पूरा आपका हजार का ही कॉम है लेकिन भारते परदती में यह च्छे अगर देखते हैं तो लाग पे जाता है यहां पर हजार ही है इसको हम किस प्रकार से पढ़ते हैं इसको हम पढ़ते हैं तो ह्यार का ही कॉम है इसलिए इसको लिगा हमने लिगा 654,321 ठीक है? अब हम इससे आगी बात करते हैं मिलियन की बात करते हैं बारती परदती के अंदर अब हम यहां तक ही बात करते हैं से यहां यहां का साथ अब देखिया अगर हम भारते प्रदत्ती बात करेंगे तो अपना यह हीरी काई दाई सेगडा हजार दरजार लाग दरश लाग यह 4646321 लेकिन हम अन्तराश्ठे पदत्ती में इसको पड़ते हैं इसके बार हजार के बार इसमें आता आपका million क्या है दोस्तों अपना million यहां पर million भी यहां पर तीन भागों में बटा हुआ है अपता यहां पर क्या यह साथ है यह मीलियन वाले कुरम में है हम यहां पर लिखेंगे साथ कि मीलियन कि शैसो चोपन हजार कि तीन सो एकीस ठीके दोस्तों अब उससे थोड़ा हुआ आगे बढ़ते हैं तो अपने पास देखिए ये इसलिए हम यहां पर तीन तीन अंगु का जोड़ा इधर कम है कोई बात यह जिरो नहीं है तो उसको छोड़ दीजे आप तो यहां पर इसको देखिए आप हुं पढ़ते हैं इकाई दाई सेगड़ा अजार दस जार लाग भारत के साबसे दस लाग हो गया करोर दस करोड हो गया बात के साबसे लेकिन यहाँ पर यह million के अंदर ही है तो इसको हम पढ़ते हैं यह million वाला बाग है यह ajar वाला है यह काईद है इसे करा यह ajar है, यह ajar के बाद million है यह दस लाग का एक million होता है यह आपका 87 million छहस्सो चोपन अजार तीन सो एकिज ठीके दो अब थोड़ा हो आगे चलते हैं इसमें बात करते हैं अब इसमें देगे इसमें अपना तीन-तीन के जोड़े बने है अंतरा से पते हैं तो यहाँ पर हम इसको पढ़ते हैं यह तज़का इकाई, इदाई, सेगड़ा यह ajar और यह million का है तो हम यहाँ पर इसको पढ़ते हैं आपका basic concept अब हम कुछ इसमें उपर सवाल कर लेते हैं इसमें सवाल आते हैं उसकी हम चर्चा कर लेते हैं देखिए अपना जैसे की सब्दों में लिखिए मैं लिखिए मैं लिखने लिखता हूं श्यक यह इस प्रगार सिंक्राइब लिखना है तो इसको क्या करेंगे यह इकाय प्याण से सुनेगा यह इकाय है यह शेगड़ा है यहजार और दस हजार के उपर आपका कुछ भी नहीं चिरो है इसको नहीं बोलना वतसर है लेकिन लिखना कुछ भी नहीं पिर आपके बात दशॏर के बाद लाओ इस प्रेकार इसको हम लिखते हैं ये इकाई दाही, सेगडा इसके बाद बात पॉमा लगा लिया फिर अजार, इकाई दाही, सेगडा अजार, 轉शार, और ये लाओ हम इसको लिखते हैं 500,008,301 दीच में डाहिए का अंक नहीं है उसको नहीं बोलते हैं अपना है सब्सक्राइब सब्रहाइब कजिती अब इनकों लमाओ करोड़ के ऊपर नो है तो आप 니 नो करोड़ आपके पास देखिए नो करोड के बाद अपना लाख वाला कोलम है अपना पास यह देखिए लाख वाला कोलम है लाख में यहाँ होता है हम दस लाख कहते हैं लेकिन यहाँ पे दस लाख की शिप अपने पास क्या है जीरो है यह हम तीन को देखते हैं तो यह तीन लाक हो गया उसके बाद अपना यह हजार वाला कोलंग हजार के दो भागे है हजार दस हजार अपने पास भी दो संक्याएं है तो इसको हम 57 हजार उसके बार अब देखें सेकड़ा और दाही के उपर कुछ भी नहीं है तो हमें इसको कुछ लिखना नहीं है उसके बार क्या लिखेंगे इसको एक यह इस प्रकार से आपका सब्दू के अंदर लिखना हो गया अब हम कुछ सवाल करते हैं जिसको हम अंको में लिखते हैं अंक में अपना जो है इसको अंको में लिखना χाँ आपका इस देखा पाँच करोड़ नो लाग चार जार नो सो 88 88 यह आप पिल आठ आठ लिखेंगी ठीक है फिर आपका 900 यह शेक्राइब इस इंग्या है तो आप यह आपका 9888 फिर इसने का 4,000 यह ठीक है अब इसके बार अपने 10,000 यह नहीं है वहां पर वाओं क्या करते हैं यह 0 लगा देते हैं तो अपने पार 10,000 वो गया उसके बार अपना इसमा का लाक है इसमे के 9,000 ही है यह 9,000 का अपने लिखेंगी देते हैं दस लागज का यह अपना कोलम यहां पर अपने सुद्ध स्वाइब हत्वक्णुलाट फिरपना करोड का कोलम है यह पांच यह फिरक्रवर्णा यह सवालिख कि कोम लगाते जाएंगे तो अपने सथ 5rat89.4989. सी अपनी संक्या हो गई अब अपना ये देरखा देखिए निचे एक सवाल की एक करोड बराबर होता है एक हजार लाग के सो लाग के या दस लाग के या सो हजार के अब हम बात करते हैं यहां पर देखिए एक करोड यहां है यहां पर अपना ये लाग है दस लाग है यहां निन्यार में लाग के लिखते हैं फिर सो लाग हो जाता है जैसे ही सो लाग होता है यह करोड हो जाता है तो अपना जो अंसर होगा वो क्या होगा यह वाला सही होगा यान्द की सो लाग के बराबर होता है एक करोड जो है परबल सो लाक ठीक है यह अपना answer B आपका सही हो जाएगा